प्रियादर शको, नमस्कार मैं आचारी पंकस सास्त्री आप देख रहे हैं, फरवरी महने का मासिक राशी फलका कारिक्रम और आज हम बात करने वाले हैं बचक्र की अंतिम राशी मीन राशी के जात्कों की, फरवरी के महा में कैसी ग्रहों की इस्तिती आपके लिए बनी वी ह है कैसा आपका स्वास्त रहेगा कामकाज नोक्री व्योवसाय में क्या-क्या उतार चढ़ाओ आपको देखने को मिल सकते हैं आर्थिक स्तिती के दृष्टि कोन से यानि रेगुलर इंकम की स्तिती मीन रासी के जात्मों के लिए क्या सौगात लेकर के आ अब करेंगे इन तमाम बातों पर हम चर्चा करेंगे प्रियादर्ष्यको रासी फल का कारिक्रम आपकी जन्म रासी चंद्रासी पर आधारित है इस रासी फल के कारिक्रम को आप लगन कुंडली से न देखें चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले एक नजर डालते हम मीन रासी के जात्मों की ग्रह गोच्रे इस्तिति पर संपूर्ण फरवरी के महा में ग्रहों की इस्तिति मीन रासी के जात्मों के लिए कैसी बन हुई मीन रासी के जो स्टित है। शुक्र और मंगल कर्म भाव दस्वें भाव में धनूराशी में संज्राण कर रहे हैं। सलेफ कि बात करें तो खुम्बा रासी के अंतरगत बार्वें भाव में इस्टित है। करेंगे प्रियादर्शक को एक इस्तिती में रासी के जात्कों की कुछ इस तरह की बन रही है इसी ग्रह गोचरे इस्तिती के वी चार ग्रहों का परिवर्तन होगा कब कहां पर और कैसे यह परिवर्तन होगा और क्या-क्या इस्तितियां आपके लिए बनने जा रहे हैं इस प भाव से संबंदित लाव आपको अवसे मिलने वाले हैं तेरह तारिक को सूरेदेव का परिवर्तन सूरेदेव मकर रासी को छोड़ करके कुम्ब रासी में प्रवेस करेंगे बारवें भाव में इस्तित होंगे सनी के साथ युति बनाएंगे यहां आपको सतरक शाब्धान र कर तो चंद्रमान बहुती गतिसील ग्रै यह मातर दो से शवा दो दीन के वीतर ही अपनी रासी प्रवर्तन कर देते हैं जब सूभ ग्राहों के साथ होते हेंसं सुभ भावों में संचरन करते हैं यहां पर एकारक होते हैं तो निश्चिती यह पॉजिटिव देते हैं लेकिन वही चंद्रमा जब प्रूर्ग रहों के साथ युति बनाते हैं जन्म पत्रिका में 3-6-8-12 इत्यादिक प्रूर भाव में इस्तित होते हैं तो कहीं न कहीं नकारात्मक इस्तियान देने का कारे भी करते हैं यानि नेगेटिव रिजल्ट भी प्रदान करते हैं और फल स्वरूप एक महा के वितर 6-8 दिन तो हमें बहुत अच्छे देखने को मिलते हैं जब हमें कारी छेत्र से हो व्यवसाए के छेत्र से हो आर्थिक इ याट दिन ऐसे भी अवस्य देखने को मिलेंगे जब हमें हर छित्र से नकारात्मक्ता दिखाई देती है नेगेटिविटी दिखाई देती है तो ऐसे कौन सी तारिखें रहने वाली हैं जिन तारिखों में आपको हाने होगी इस पर हम चर्चा करें लेकिन उससे पहले आपको लाब देने वाली तारिखें होंगी वही आठ नौव बारत तेरह तेईस चौविस चब्वीस सटाइस अठाइस और उनतीस फरवरी को आपने विशेश रूप से सतर्क साबधान रहना है स्वेश तारिखें आपके लिए सामान्य तारिखें रहेंगे प्रिया दर्शकों य ऐसी स्टिती मीन राषी के जात्कों के लिए बनिव है है मैं रिप्रिया रशकोस में राषी साधी का प्रवाव है सनी डेव आपके लिए 16명 में इस तित हैं यानि सारेडिक रूप से हो यτα मानसिक रूप से दोनौ देना होगा मानशिक तनाउ को डिप्रेशन अधियाधिक सकता हैं नेत्रों से संबंदीच समस्य आई आपको देखने को मिल सकती है अच्छे स्वास्त के लिए आपको नरंतर सनी देव की आरादना अवस्य करनी है देव गुरु ब्रस्पति के आरादना करनी है संभव हो तो आजित्ते अर्दे इस्त्रोत्र का पाठ 13 फरवरी 2024 के पस्चात आपको जरूर करना है नहीं तो सूरे देव को अर्ग दे ओम घ्रिणी सूरिया इन महा इस मंत्र का आप जब करिएगा निश्चित् के जात्कों के लिए दस्वें भाव के स्वामी देव गुरु ब्रस्पति ही बनते हैं यानि आपके रासे स्वामी देव गुरु ब्रस्पति ही आपके कर्म भाव के स्वामी बनते हैं दस्वें भाव में सुक्त्र और मंगल की इस्तिती है पांच फरवरी को मंगल भी यहा आप कोई और लेगा ऐसी इस्तितियों से आपको जरूर बचना होगा संगर्ष की इस्तिती रहेगी क्योंकि साड़े साती है तो संगर्ष यथावत इस्तिती में रहेगा परिशर्म खूब करेंगे खूब पसीना बहाएंगे लेकिन कहीं कहीं कारे छेत्र में उस मुकाम तक नहीं पहुंच पाएंगे जो आपने अपने लिए एक मुकाम सेट किया था उसको लेकर के आपने थोड़ा सा सतरक शाबधान लेना है किसी भी परकार की लाप्रवाही से जरूर बचिएगा यदि आप मीनदासी के जातक हैं तो मीनदासी के जातक अक्सर थोड़ा आलसी हो होते हैं आलस से आपने अवसे बचना है अपने कारी छेत्र में टाल मटोल करने से बचिएगा नौकरी का छेत्र हो यव्यवसाइक छेत्र दोनों ही जगह संगर्स की इस्तिति आपके लिए ग्रहों की इस्तिति बहुत सकारात्मक नहीं है मीनदासी के जातकों के लिए इसल सकते हैं लेकिन ध्यान रखेगा ये राहु का प्रभाव होगा सनी का प्रभाव होगा और इनके प्रभाव से बहुत अत्यदिक प्रभावित होने से आपने बचना है यानि भ्रमित होने से बचे जो भी आप निरंतर कारे करते हैं उसी पर आपको फोकस करने की आवशक्ता पढ़ने वाली है तो इस बात का आपने ध्यान डखना है प्रियादर्शक को व्यवसाइक द्रश्टी कौन से भी बहुत उत्तम इस्तिती नहीं है पारिवारिक रूप से मतभेत कलह की इस्तिती आपके लिए बनती भी नजारा रही है के तू सात्व इंकम के स्वामी आपके लिए सनिदे भी बनते हैं और रेगुलर इंकम का जो लोड है वो खर्चों के वहाव में इस्तित है तो निश्चिति खर्च तो आपके बढ़ने वाले हैं लेकिन इंकम की इस्तिती वे फरवरी के महा में विशेश कर पांच फरवरी के पस्चात कि भोमी भवन से सम्बंदित कारी च्चित्रों से जुड़े हुए जातकों को अच्छा लाब होगा निश्चित्ति निश्चित्थ आपको लाब देखने को मिलेगा लेकिन यहां मंगल अग्रेसिव भी बना देता है साड़े साती का प्रभाव है मंगल अग्रेसिव बनाएगा तो आप ऐसे से खर्च कर डालेंगे जो खर्च आपको नहीं करने चाहिए इसलिए ऐसे खर्चों को करने से आपने जरूर बचना है, अत्यदिक खर्च करने से बचेगा, अनावश्चक यात्राओं को करने से बचेगा, निश्चित्थी लाब देखने को आपको जरूर मिलेगा, संपूर्ण फरवरी के महा में मीन रासी के जातक हो, आर्थिक किस्तिती मजबूत होगी, लेकिन ब्यर्थ का खर्च करने से बचिएगा, स्वास्त का बहुत-बहुत ध्यान रखिएगा, अपने कारी छित्र में दिगभरमित हो सकते हैं, ऐसे इस्तितियों से बचेगा, और व पशकार जानकारी अच्छी लगे तो सेर जरूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलेगा, और जोते से संबंदित, तमाम व्यक्तिकत जानकारियों के लिए आप संपर कर सकते हैं, डबलेट, टू-सिक्स, एट, डबल, जिरो, टू-जिर हैं, पर बशलर करpettoरी तानकारी और मुअर वियक्तिकत जानकार जो चैनल को सेर जो जबलेभान